डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, क्या है टीका व्युत्पन्न पोलियो? हाल ही में मेघालय के Tikrikilla में दो साल का बच्चा वैक्सीन व्युत्पन्न पोलियो या टीका जनित पोलियो से संक्रमित पाया गया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार यह एक ऐसा संक्रमण है जो कम प्रतिरक्षा वाले कुछ लोगों में होता है। चलिए अब जानते हैं टीका जनित पोलियो के बारे में। यह एक ऐसी दुर्लभ स्थिति है जब मौखिक पोलियो वैक्सीन में प्रयुक्त poliovirus का कमजोर प्रकार उत्परिवर्तित हो जाता है और पैरालिसिस उत्पन्न करने की क्षमता पुनः प्राप्त कर लेता है। दरअसल ओपीवी में एक जीवित कमजोर वायरस होता है जिसका उपयोग रोग के खिलाफ टीकाकरण के लिए किया जाता है। यह कमजोर वायरस एक सीमित अवधि के लिए आंतों में प्रतिकृति बनाता है और मल के साथ उत्सर्जित होता है, लेकिन कुछ दुर्लभ मामलों में यह वायरस इतना उत्परिवर्तित हो सकता है कि ऐसे स्थान जहां साफ सफाई कम है वहां प्रसारित होकर बीमारी पैदा कर सकता है। इस तरह से फैले वायरस को वैक्सीन व्युत्पन्न poliovirus कहते हैं। चलिए अब जानते हैं पोलियो के बारे में। पोलियो एक अपंगकारी और संभावित रूप से घातक वायरल संक्रामक रोग है जो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। यह वायरस व्यक्ति से व्यक्ति में मुख्यतः मल मौखिक मार्ग से फैलता है या कभी-कभी एक ही माध्यम से फैलता है। यह मुख्य रूप से पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों को प्रभावित करता है। यह एक एंटेरोवायरस होता है जो मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है। जंगली poliovirus प्रकार वन, जंगली poliovirus प्रकार टू, जंगली poliovirus प्रकार थ्री। पोलियो से पीड़ित ज्यादातर लोग बीमार महसूस नहीं करते। कुछ लोगों में सिर्फ मामूली लक्षण होते हैं जैसे बुखार, थकान, मतली, सिरदर्द, हाथ पैरों में दर्द आदि। दुर्लभ मामलों में पोलियो संक्रमण के कारण मांसपेशियों की कार्यक्षमता स्थायी रूप से समाप्त हो जाती है, जिसे लकवा कहा जाता है। रोकथाम और इलाज। इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन टीकाकरण के माध्यम से इसे रोका जा सकता है। poliovirus के लिए पहला सफल पोलियो टीका पिट्सबर्ग विश्वविद्यालय में वायरस अनुसंधान प्रयोगशाला के निदेशक जोनास साल्क द्वारा 1950 के दशक की शुरुआत में बनाया गया था। भारत और पोलियो। तीन वर्षों तक पोलियो का कोई मामला सामने न आने के बाद भारत को 2014 में विश्व स्वास्थ्य संगठन से पोलियो मुक्त प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ। यह उपलब्धि सफल पल्स पोलियो अभियान से प्रेरित है, जिसमें सभी बच्चों को पोलियो की खुराक पिलाई गई। देश में जंगली poliovirus का अंतिम मामला 13 जनवरी 2011 को पाया गया था। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। poliovirus के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह रोग तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। दो, भारत में जंगली poliovirus का अंतिम मामला 13 जनवरी 2011 को पाया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।